देश को सटी जोजनाओं के माध्यम से शक्ति साली राष्ट बनाने की दिशा में एक एहम कदम है इस बजेट में मिडल क्लास से लेकर के स्रमिकों तक किसान उन्नती से लेकर कारोबारियों की प्रगति तक इंकम टेक्स रिलीफ से लेकर इंफास्ट्रक्चर तक मैनुफेक्टरिंग से लेकर MSME सेक्टर तक हाउसिंग से लेकर हेल्थ केर तक एकोनमी को नई गती से लेकर न्यू इंडिया के निरमार तक सबका ध्यान इस बजेट में रखा गया है साथियों हमारी सरकार की योजनाओं ने देश के हर व्यक्ति के जीवन पर सकारात्मक प्रभाव डाला है आईशमान भारत योजना का लाप पचास करोर गरीबों को मिलना सुनिश्टित हुआ है प्रदान मंत्री जीवन जोती योजना और सुरक्षा भीमा योजना का लाप 21 करोर गरीबों को मिल रहा है स्वच्छ भारत मिशन का लाप 9 करोर से जादा परिवारों को हुआ है उजबला योजना के तहट 6 करोर से जादा परिवारों को मुप्त गैस कनेक्शन मिला है प्रदान मंत्री आवास योजना की वेज़र से डेड़ करोर परिवारों को उनके अपने पक्के घर मिले है अब इस बजेट में 12 करोर से जादा किसानों को 3 करोर से जादा मर्द्यम बर्के टैक्सपेर परिवारों को और 30-40 करोर स्रमिकों को सीधा लाब मिलना तै हुआ है साथियों सरकार के प्रयासों से आज देश में गरीबी रेकॉर्ड गती से कम हो रही है लाखों करोरों लोग गरीबी को परास करके नियो मिडल क्लास मिडल क्लास में प्रवेश कर रहे हैं देश का ये बहुत बड़ा वर्ग आज अपने सपने साकार करने में और साथ साथ देश के विकास को गती देने में जुटा हुआ है ऐसे समय में इस बढ़ते मिडल क्लास की आशा आकांशाओं को कुछ कर दिखाने के जजबे को होसला मिले उसको सपोर्ड मिले इसके लिए सरकार ने अपनी प्रतिवद्दता दिखाई है मैं देश के मिडल क्लास सेलरीड मिलल क्लास को इंकम टैक्स दरों में मिली छूट के लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूँ यह मद्द्वर्ग और उच्चम मद्द्वर्ग की उधारता ही है उनकी इमानदारी ही है कानून को मानकर चलने की उनकी प्रतिवद्दता ही है जिसकी वज़र से देश को टैक्स मिलता है देश की योजनाय बनती है गरीब का कल्यान होता है बरसों से ये मांग रही है कि पांच लाख रुपिय तक की आएको इंकम ट्रेक्स से मुक्त गोशित किया जा है इतने बरसों से की जा रही इस मांग को पुरा करने का काम हमारी सरकार ने किया है साथियों किसानों के लिए समय समय पर अलग-अलग योजनाएं अलग-अलग सरकारों ने बनाई है लेकिन उपरी सत्व के दो-तीन करोड किसानों से ज़्यादा किसान इन योजनाओं के दाइरे में आये ही नहीं अब प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी यानि जिसे पी-एम किसान योजना कहा जा रहा है उसका लाब बारा करोड से ज़्यादा उन किसानों को मिलेगा जिनके पास पांच एकर से या पांच एकर से कम भूमी है एक प्रकार से आजहाती के मात देश के इतिहास में किसानों के लिए बनी ये सबसे बड़ी योजना है हमारी सरकार किसानों के लिए एक के बाद एक ठोस कदम उठा रही है पशुपालन, गौसमवर्धन, मचली पालन जैसे ग्रामीन जीवन और क्रिसी जीवन से जुड़े अहम खेत्रों का भी इस बजेट में विशेज ध्यान रखा गया है राश्ट्रिय कामधिनु आयोक और मचली पालन का अलग डिपार्टमेंट करोरों किसानों को अपनी आजीविका बढ़ाने में मदद करेगा मच्वारों की मदद करेगा हमारा ये पूरा प्रयास है कि किसान को ससक्त करके उसे वो साधन दे, संसाधन दे जिससे वो अपनी आय दोगुनी कर सके आज के निर्णयों से इस मिशन को और तेजी मिलेगी साथियों आज भारत में अनेक शेत्रों में विकास हो रहा है नए नए प्रकार के खेत्रों में नए नए विस्तारों में नए नए प्रकार की योजनाओं में प्रगती हो रही है और इन खेत्रों में काम करने वाले लोगों की संक्या भी निरंतर बढ़ती जा रहीには लेकिन असंगठित छेत्र के समीकों, मद्दूरों, अन और्गनाइज लेबर जिसमें घर काम करने वाले लोग हो या खेतर मद्दूर हो या ठेले चलाने वाले लोग हो ऐसे समाज का एक बहुत बड़ा तपका है मेरे भाईयों बहनों, इन मेरे बंदूहों की चिंता कभी नहीं की गई उन्हें उनके नसीब पर छोड़ दिया गया हमारे देश में इनकी संख्या, अन और्गनाइज लेबर के संख्या करीब परीब 40-42 करोड है, उनके लिए प्रदान मंत्री स्रम योगी मांधन योजना उनके जीवन के उत्तरार्द, सांस वर्स की आयू के बाद की जिन्दकी के लिए बहुत बड़ा संबल होगी उन्हें आयुशमान भारत योजना, प्रदान मंत्री जीवन योटी योजना प्रधान मंत्री सुरक्षा भीमा योजना प्रधान मंत्री आवास योजना जैसी अनेक योजनाओं का लाप्तों मिलेगा ही बुढ़ापे में रोज मरा की जिन्गी गुजारने के लिए पैंशन भी मिला करेगा भाईयों और बहनों हमारी सरकार देश के हर उस नागरित को विकास की मुख्यधारा से जोडने का प्रयास कर रही है जो अब भी कुछ कारणों से विकास का पुरा लाप नहीं ले पाए है समाज की आखरी पंक्ति में खड़े व्यक्ति तक पहुँचने के इस प्रयास में सरकार ने गुमंतों समुदायों जैसे मदारी हैं, सपेरा हैं, बंजारा हैं, गाडिया लुहार हैं आदि के लिए एक वेलफेर बॉर्ड बनाने का भी फैसला किया है, मुझे उमीद है कि सही पहचान होने के बाद सरकार के विकास कारियों का लाप इन समुदायों को और तेजी से मिलेगा साथियों, व्यापारी वर्क के लिए, ट्रेडर्स के लिए, कोई मंत्रालाय हो, उस विचार से एक नभी व्यवस्ता का विक्सित करने की दिसामें हम आगे बड़े हैं देश के व्यापारी वर्क, ट्रेडर्स और अनेक कर्मचारियों के आवश्रक्ताओं को समगते हुए, उनकी जरूरतों को पूरा करने के लिए, डियाए पीपी को रिस्ट्रक्टर करके उसे विशेश जिम्मेदारी दी गई है अब ये विभाग Department for Promotion of Industries and Internal Trade के नाम से जाना जाएगा मुझे पसंदता है कि लिए अगले दसक के अंत तक की आवश्रक्ताओं को और लक्षों को ध्यान में रखते हुए भी इस बजेट में योजनाओं को समाहित किया गया है ये बजेट गरीब को शक्ती देगा, किसान को मजबूती देगा, स्रमिकों को सनमान देगा, मिडल क्लास के सपनों को साकार करेगा, इमानदार टैक्सप्यर का गवरोगान करेगा, ट्रेडर्स को ससक्त करेगा, इन्फास्ट्रक्चर निर्मान को गती देगा, अर्थ सवास मजबूत करेगा, ये बजेट न्यू इंडिया के लक्षों की प्राप्ति में देश के 130 करोड लोगों को नई उर्जा देगा, ये बजेट सर्वव्यापी, सर्वस्पर्सी, सर्वसमावेशी है, सर्वोत कर्ष को समर्पित है, मैं एक बार फिर हमारे मित्रा अरून जी को और प्यूज जी को और उनकी टीम को इस उत्तम बजेट के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ, धन्यवादू